नमस्ते, कैसे हैं आप सब। chaliye karte hain dil ki baat ekdam saaf। आज हम मूवी रिव्यू करने वाले हैं Mujib the making of a nation. ये मूवी बना है उस आदमी पे जो Bangladesh के पहले प्रधानमंत्री बना था। जब भारत ने पाकिस्तान की ऐसी तैसी करके उसके दो टुकड़े किया था, वहाँ के पहले प्रधानमंत्री यही बना था। लेकिन हम इस मूवी को जानने से पहले इस व्यक्ति के बारे में जानना चाहते हैं जिसके राजनीतिक गुरु का नाम था जोहरावर्ती, जिसका जिक्र इस मूवी में किया गया है। डायरेक्ट एक्शन डे का भी जिक्र किया गया है। जोहरावर्ती के देखरेख में डायरेक्ट एक्शन डे हुआ था। कोलकाता और नोआखाली में हिंदुओं का नरसंहार किया गया था। उसमें जो आज आप देख रहे हैं इजराइल में हमास ने जिस स्तर का क्रूरता किया है, वैसा क्रूरता तो हम बहुत बार देख चुके हैं। उससे कम से कम बीसों गुना बड़ा क्रूरता था नोआखाली का वो डायरेक्ट एक्शन डे में, जब वहां के हिंदुओं का नरसंहार किया गया था, वो भी एकदम सिस्टमेटिक ढंग से, पूरे तैयारी के साथ। और उस टाइम के सौ करोड़ अहिंसा के पुजारी वहां के हिंदुओं को ही दोषी ठहराया था। उस नरसंहार को कराने वाले का शिष्य था ये मुजीबुर रहमान, उसी के ऊपर बना है ये मूवी। और मूवी देख के हमें लगता है कि गोबर के ऊपर बहुत ही ज़्यादा क्रीम लगा के उसको केक की तरह हमारे सामने पेश किया गया है, क्योंकि इस मूवी को बनाया है Bangladesh और India दोनों ने मिलकर। पूरा शांति का कबूतर उड़ाया गया है, जो सच्चाई से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। डायरेक्ट एक्शन डे का इस मूवी में भी जिक्र किया गया है, लेकिन वहां पे क्या दिखाया कि हिंदू भी कत्लेआम कर रहा है वंदे मातरम के नारे लगा के। हाँ, यदि इस मूवी को हम सिर्फ मूवी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत अच्छी तरीके से बना है। तीन घंटे के होने के बावजूद हमें इंगेज रखता है मूवी, कई बार हमें भावुक भी करता है, हमारे अंदर इंटरेस्ट जगाता है कि आखिर इस व्यक्ति के जीवन में आगे क्या होने वाला है। हम उत्सुक बने रहते हैं तीन घंटे तक, हम देखते हैं, अंतिम में जाकर बहुत ज़्यादा भावुक भी करता है। इस मूवी का सच्चाई से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, बिना मतलब का शांति का कबूतर उड़ाया गया है। मुजीबुर रहमान के साथ साथ जोहरावर्दी को भी बहुत अच्छे आदमी की तरह हमारे सामने पेश करता है ये मूवी। चलो, मूवी देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। एक्टिंग भी सभी का अच्छा है, Screenplay अच्छा है। मूवी में दिखाता है कि ये सबके नेता है, सबको साथ लेके चलने वाले हैं। पता नहीं साथ लेके सबको कहाँ चलने वाले नेता हैं। जिस बंगाल में आज़ादी के समय बाईस परसेंट हिंदू था, अब साढ़े सात परसेंट बचा है। कहाँ गए ये?
आसमान खा गया, जमीन निकल गया, क्या हो गया? सबको साथ लेके कहाँ चले गए ये? पंद्रह परसेंट हिंदुओं का जनसंख्या कम हो गया, कहाँ चला गया? आसमान खा गया, जमीन निकल गया, कहाँ लेके चला गया इसको? यदि मैं भूल जाऊं कि ये मूवी मुजीबुर रहमान के ऊपर बना हुआ है तो इस मूवी को यदि रेट करना चाहूँ फिर मैं इस मूवी को रेट करूँगा पाँच में से तीन स्टार, क्योंकि हमें मूवी एंगेज रख पाता है। यदि कोई कहे कि ये मूवी मुजीबुर रहमान के ज़िंदगी को दिखाता है तो मैं इसको दूंगा जीरो स्टार। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। नमस्ते।